The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। तो भैया PET की परीक्षा में अब ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है और हम लोग आपकी परीक्षा के लिए 30 दिनों का टारगेट बनाकर चल रहे हैं, जिसमें आज हमारा नौवां दिन है, जिसमें हम लोग आपका जो सिलेबस है उसके प्रत्येक टॉपिक के प्रत्येक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को पढ़ रहे हैं और इनका हम लोग सुपर फास्ट रिवीजन कर रहे हैं। और आप अगर इस बुक को ख़त्म कर लेते हैं, जो कि हमारा यूथ कंपटीशन की बुक है, तो इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं आएगा पेपर में। यानी कहने का मतलब यहाँ पर जो आपके सात आठ सालों में, पिछले सात आठ सालों में जितने भी प्रश्न आए हुए हैं परीक्षा में, वो सभी यहाँ पर दिए गए हैं। तो इसका आप अगर रिविज़न कर लेते हैं तो इन्हीं में से कोई ना कोई प्रश्न आपकी परीक्षा में ज़रूर फंस जाएगा। तो चलिए आज हम लोग इतिहास का अपना आखिरी टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ब्रिटिश राज्य का अभ्युदय एवं एवं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला वन लाइनर प्रश्न। और अगर इससे पहले के टॉपिक आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है। आगे बढ़ते हैं, भारत में अंग्रेजों की सफलता और फ्रांसीसियों की असफलता का क्या कारण था? तो अंग्रेज़ों के पास एक बेहतर नौसेना थी, इसके कारण अंग्रेज सफल रहे और फ्रांसीसी जो है असफल रहे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक उर्दू शायर हैं जिनका नाम है मिर्ज़ा गालिब। ये, ये कहाँ के रहने वाले थे? तो ये मूल रूप से आगरा के रहने वाले थे। ध्यान से सिर्फ आप सुनते जाइएगा प्रश्नों को, आपको सारी चीज़ें रट जाएंगी, कहीं भी इधर उधर भटकने की आवश्यकता नहीं है। जितना भी आपके पास दिन बचा हुआ है उसमें अधिक से अधिक आप प्रैक्टिस सेट लगाइए और जो भी आपके टॉपिक हैं उनके सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को आप पढ़िए। अब आपको कोचिंग पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, चाहे ऑफलाइन पढ़ रहे हो चाहे ऑनलाइन आप पढ़ रहे हो, कहीं पर भी टाइम अपना ख़राब करने की आवश्यकता नहीं है। लंबे लंबे वीडियो, लंबे लंबे लेक्चर देखने की आपको आवश्यकता नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बंगाल की वह कौन सी फैक्ट्री है जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित किया गया था? बंगा, बंगाल में पुर्तगालियों ने जो अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी वो हुगली नदी के किनारे स्थापित की थी। इस चीज़ को जानते रहिएगा। आगे बढ़ते हैं। वह यूरोपीय समुदाय कौन सा है जिसने भारत के साथ सबसे पहली बार व्यापारिक संबंध बनाए थे? तो सबसे पहला व्यापारिक संबंध पुर्तगालियों ने बनाए थे। बहुत से लोगों को अंग्रेज याद रहते हैं, तो अंग्रेज नहीं, यूरोप का जो देश है पुर्तगाल, उसने भारत के साथ सबसे पहले व्यापारिक संबंध बनाए थे। वास्को डी गामा के बारे में आप सभी लोग जानते ही होंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो अल्बुकर्क। अल्बुकर्क पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक था। कहाँ पर? भारत में। भारत में मुद्रालय यानी कि जो नोट छपाई की मशीनें होती हैं उसको सबसे पहले कौन लाया था? तो उसको सबसे पहले पुर्तगाली ही लाए थे। आगे बढ़ते हैं। बंगाल में डचों द्वारा स्थापित कारखाना कहाँ पर था? तो डच यानी कि आपके जो डच होते हैं उन्होंने जो कारखाना स्थापित किया था वो चिनसुरा में अपना पहला कारखाना स्थापित किया था। आगे बढ़ते हैं।
वह शासक जिसने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी सबसे पहले दिया था, तो दीवानी की इजाज़त यानी राजस्व को वसूल करने की जो परमिशन दिया था वो शाह आलम द्वितीय ने दिया था, जो कि एक मुगल शासक थे। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी सबसे पहले शाह आलम द्वितीय के द्वारा दिया गया था। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना हुई थी उस समय फ्रांस का राजा कौन था? तो उस समय जो फ्रांस का राजा था वो लुई चौदहवां थी। ठीक है, तो लुई नाम के राजा थे, उनका एक दो तीन चार इस प्रकार से क्रम चलता है। तो लुई चौदहवां उस समय का फ्रांस का राजा था जब फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी और ये व्यापार करने के लिए भारत में आई थी। आगे बढ़ते हैं, जब लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी उस समय भारत का जो है शासक कौन था? तो भारत का जो शासक था वो अकबर था। ठीक है, लेकिन ये ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी अकबर की मृत्यु के बाद, यानी कि जहांगीर के शासनकाल में। तो इस बात में कंफ्यूज मत होइएगा, 1600 में जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी तो उस समय राजा अकबर था, लेकिन सोलह सौ छह में जब अकबर मर गए तो इसके बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है भारत में आई थी जहांगीर के शासनकाल में। आगे बढ़ते हैं, असम में सबसे पहले चाय बनाने की जो कंपनी थी वो कब स्थापित की गई? तो असम में सबसे पहले चाय बनाने की जो कंपनी थी वो अट्ठारह सौ उनतालीस में स्थापित किया गया था। आगे बढ़ते हैं, भारत की स्वतंत्रता के पूर्व गोवा किसके अधीन था? तो गोवा में हमें पता है पुर्तगालों के, पुर्तगालियों के अधीन था। इसको उन्नीस सौ बासठ में स्वतंत्र कराया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव द्वारा परास्त हुआ था किस युद्ध में? तो सिराजुद्दौला और लॉर्ड क्लाइव का युद्ध प्लासी का युद्ध हुआ था, जिसमें जो है सिराजुद्दौला की जो है हार हुई थी और लॉर्ड क्लाइव ने इस युद्ध को जीता था। आगे बढ़ते हैं, किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थापित किया था? तो बंगाल के उस शासक का नाम था मीर कासिम, जिसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर को स्थापित किया था। आगे बढ़ते हैं, वह स्थान जहां पर प्लासी के युद्ध में मीर जाफर को बंगाल के नवाब की गद्दी दी गई थी, कौन सा युद्ध था? तो वह मुर्शिदाबाद का युद्ध था, जिसमें मीर जाफर को बंगाल की गद्दी दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, उत्तरी पश्चिमी प्रांत में अवध का एकीकरण कब हुआ? तो अवध का जो एकीकरण हुआ था वो 1877 में अंग्रेजों के द्वारा किया गया था उत्तरी पश्चिमी प्रांत में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अब यहाँ पर देखिए कुछ आपको फैक्ट दिए गए हैं, ये फैक्ट आपको रट्टा मार लेना है। ठीक है, और ये आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगी? ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दिया गया है, तो टेलीग्राम चैनल पर आपको पहले से ही ये पीडीएफ दिया गया है, वहाँ पर जाके आप इसको रट मारिएगा। यहाँ पर देखिए जैसे कि सन्यासी विद्रोह लिखा है, ये कहाँ पर हुआ? बंगाल में हुआ, और इससे जो नेता थे वो केना सरकार थे और द्रिजी नारायण साहब थे, और ये कब हुआ? सत्रह सौ तिरसठ से लेके अट्ठारह सौ तक चला। तो जितने भी यहाँ पर आपके विद्रोह दिए गए हैं, इनके कौन से नेता हैं, ये किस क्षेत्र में हुआ और इन पे क्या प्रभाव पड़ा और इनका सन क्या था, ये सारी चीज़ें आप रट मारिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम लोग यहाँ पर इसको बैठ कर नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ये जो है आपका फैक्ट है, फैक्ट आप रटते रहिएगा। हम लोग यहाँ पर सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं, तो ये जितने भी हैं सबको रट मारिएगा, ठीक है। बहुत इसमें इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मोपला विद्रोह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और यहाँ पर संथाल विद्रोह इंपॉर्टेंट है, ऊपर आपने सन्यासी विद्रोह पढ़ा है, ये नील आंदोलन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से इसमें कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिए गए हैं। अहोम, अहोम विद्रोह असम से संबंधित है, इस ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भील विद्रोह इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस प्रकार के जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं उसको आप फ़कीर, आपका फ़कीर विद्रोह है और सन्यासी विद्रोह है, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, तो इसको आप रट मारिएगा, ठीक है। पीडीएफ आपको दे दिया गया है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। सहायक संधि स्वीकार किसने नहीं किया था? सहायक संधि को स्वीकार इंदौर के जो होलकर साम्राज्य था, होलकर वंश था, उसने स्वीकार नहीं किया था। किसको? सहायक संधि को। आगे बढ़ते हैं। अवध के नवाब वाजिद अली शाह को ईस्ट इंडिया कंपनी ने गद्दी से कब उतार दिया था? तो वाजिद अली शाह को, जो कि अवध के नवाब थे, इन्हें ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1856 में गद्दी से उतार दिया था। आगे बढ़ते हैं। लॉर्ड डलहौजी ने कुशासन के आधार पर अवध का विलय अंग्रेजों, अंग्रेजी राज्य में कर लिया था और कब किया था? 1856 में, ये हम ऊपर पढ़ चुके हैं। उसमें अवध का नवाब कौन था? वाजिद अली शाह था। इन्होंने कुशासन का आरोप लगाकर अंग्रेजों ने इसे अपने राज्य में मिला लिया था, यानी अंग्रेजी राज्य में मिला लिया था। रिंग फेस, ये जो नीति है ये किससे संबंधित है? तो ये वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित है, रिंग फेस की नीति। आगे बढ़ते हैं। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का मुख्य संगठनकर्ता कौन थे? तो जो बिहार में विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन में, उसमें जो नेतृत्व करता थे वो कुंवर सिंह थे। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में सर्वप्रथम इसे भारत की स्वतंत्रता की पहली लड़ाई किसने कहा था? तो भारत की स्वतंत्रता की पहली लड़ाई अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह है, ऐसा बी डी सावरकर ने सबसे पहले कहा था। आगे बढ़ते हैं। एक नवंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर किसने सुनाया था? तो इस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जब अंग्रेजों ने विजय प्राप्त की तो लॉर्ड कैनिंग ने इलाहाबाद में जो है महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़कर सुनाया था। आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो उस समय वायसराय जो है लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है, गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था, इसलिए लॉर्ड कैनिंग ने ही जो है इलाहाबाद को अपना आपातकालीन मुख्यालय बनाया था। मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हैं? तो मंगल पांडे कहाँ से संबंधित हैं? बैरकपुर छावनी से संबंधित हैं, जो कि कहाँ पर है भैया? मेरठ में है। नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? तो नाना साहब कानपुर से संबंधित हैं, उनका commander in chief Tatya Tope थे। आगे बढ़ते हैं।
सर अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो बरेली में जो विद्रोह हुआ था उसका नेता खान बहादुर थे, इस चीज़ को जानकारी में रखिएगा। भारत की स्वतंत्रता की पहली लड़ाई जो कि अठारह सौ सत्तावन की थी, कहाँ से प्रारंभ हुई थी? तो ये मंगल पांडे के द्वारा मेरठ से प्रारंभ की गई थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये आपका दूसरा फैक्ट है, ये तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अठारह सौ सत्तावन में कौन सा विद्रोह कहाँ पर हुआ था, उसका नेतृत्व किसने किया था और अंग्रेजों की तरफ से लड़ाई किसने लड़ी थी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आप रट्टा मान लीजिएगा। ये जो आपका फैक्ट है यहाँ पर दिया गया है तो एक पन्ने का, ये आपको हजारों बार पेपर में पूछा गया है कि कानपुर में कौन थे भैया, नाना साहब थे, और अंग्रेजों की तरफ से कौन था, कैम्बेल थे। ये कब है, अठारह सौ सत्तावन, पाँच जून अठारह सौ सत्तावन को है। ठीक है, तो इसका क्या परिणाम, लखनऊ में कौन था, बेजद बेगम हजरत महल थी, झांसी में रानी लक्ष्मीबाई। तो ये सारा जो फैक्ट डाटा है इसको आप रट्टा मान लीजिएगा, आपको जो है पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर दिया गया, जो पब्लिक टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर दे दिया गया है, जाके वहाँ से डाउनलोड करिए और इसको आप रट मारिएगा। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेता कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था तो इलाहाबाद में जो नेतृत्व कर रहे थे उनका नाम है मौलवी लियाकत अली। ठीक ना, चलिए आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्म स्थान कौन सा था? तो महारानी लक्ष्मीबाई का जो जन्म स्थान था वो वाराणसी था। ये महारानी थी झांसी की, लेकिन इनका जन्म स्थान बनारस है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने किसे पुनः अधिकृत किया था? यानी कहने का मतलब है कि अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था तो सबसे पहले अंग्रेजों ने कहाँ पर अपनी विजय को प्राप्त किया था? तो सबसे पहले अंग्रेजों ने दिल्ली को जीता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। असम में उन्नीस सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कौन था? तो असम में जो नेता थे उनका नाम है दीवान मनीराम। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या कहाँ पर थी? तो सर्वाधिक जो संख्या थी वो हमारे प्यारे अवध में ही थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारतीय भाषा में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारणों पर लिखने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उस पर लिखने वाले जो पहले भारतीय थे वो सर सैयद अहमद खां थे। इस इनके नाम को भी याद में रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र का प्रतिफल है, ऐसा किसने कहा था? तो ऐसा कहा था जेम्स आउट्रम ने। तो जेम्स आउट्रम ने हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र के कारण ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई है, ऐसा कहा था। आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इनका नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हजारों बार ये पेपर में पूछा गया है, विस्कॉट पॉमस्टर्न। ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। ठीक है, भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता के समर्थक कौन है? तो भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता के समर्थक जिन्हें माना जाता है वो लॉर्ड हेस्टिंग को माना जाता है। आगे बढ़ते हैं।
वायसराय लॉर्ड कर्जन ने मिस्टर थॉमस रॉबर्टसन को अपने कार्यकाल में भारत बुलाया था। क्यों बुलाया था? तो थॉमस रॉबर्टसन को लॉर्ड कर्जन ने रेलवे में सुधार करने के लिए भारत बुलाया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एकमात्र भारतीय जो भारत के गवर्नर जनरल हुए हैं, इनका क्या नाम है? तो भारत की स्वतंत्रता के बाद जो भारत के गवर्नर जनरल बने, जो कि भारतीय थे, उनका नाम है सी राजगोपालाचारी। ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा किस पर चलाया गया था? तो वॉरेन हेस्टिंग्स एक ऐसे वायसराय थे जिन पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था। भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो पहला जो गवर्नर जनरल था लॉर्ड विलियम बेंटिक था। भारत में अंग्रेजों के समय में पहली जनगणना किसके शासनकाल में हुई थी? तो लॉर्ड मेयो ने इस जनरल जनगणना को कराया था, यानी कि लॉर्ड मेयो के शासनकाल में जो है पहली जनगणना हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। वह वायसराय कौन था जिसकी हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जब ये भ्रमण पर थे एक दंडित अपराधी द्वारा किया गया? तो Lord Mayo, Lord Mayo viceroy थे जिनकी हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कर दी गई थी। इस चीज़ को आप सभी लोग जानते रहिएगा। भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने किया था? तो कर्जन के प्रशासन की तुलना, सॉरी, कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से गोखले साहब ने किया था। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रहिएगा। लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ है? तो ये है गाजीपुर, उत्तर प्रदेश के गाजीपुर शहर में। आंग्ल नेपाल युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? तो आंग्ल जो नेपाल युद्ध है वो लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में हुआ था। किसे स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक कहा जाता है? तो Lord Robert Clive, Robert Clive को स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक कहा जाता है। भारतीय लोक सेवा का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो भारतीय लोक सेवा को शुरू किया किसने करवाया था? कॉर्नवालिस ने ही करवाया था। The problems of the Far East इस पुस्तक के राइटर कौन हैं? तो लॉर्ड कर्जन ने the problem of for the East ये जो किस किताब है इसको लिखा था। इस किताब को नाम याद रखिएगा, the problems of the Far East. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारतीय समाज समाचार पत्रों का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? तो चार्ल्स मेटकॉफ, चार्ल्स मेटकॉफ को भारतीय समाज समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। वह गवर्नर जनरल जिसने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया था, तो दास प्रथा को लॉर्ड एलनबरो ने समाप्त किया था। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। महात्मा गांधी को वन मैन बाउंड्री फोर्स किसने कहा था? तो one man boundary force Mountbatten ने कहा था। भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, उनका नाम है लॉर्ड रीडिंग, एकमात्र यहूदी वायसराय। दिल्ली में उसके राजकीय प्रवेश के अवसर पर बम फेंका गया। तो जब लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय दिल्ली आए थे तो कुछ क्रांतिकारियों ने उनके प्रवेश पर जब वो आए तो उनके बम फेंका था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना है। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ये वायसराय थे, याद रखिएगा। स्वतंत्र भारत का पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के जो पहले गवर्नर जनरल थे आपको पता है माउंटबेटन थे।
बंगाल में भू व्यवस्था को पुनर्गठित करने वाले गवर्नर जनरल कौन हैं? तो बंगाल में भू व्यवस्था से जो संबंधित हैं उनका नाम है कॉर्नवालिस। आगे बढ़ते हैं। पहला आंग्ल बर्मा युद्ध के दौरान भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो पहले जो आंग्ल और बंग मतलब अंग्रेजों का और बर्मा का युद्ध हुआ था उस समय जो गवर्नर जनरल थे उनका नाम था एम्स हार्स्ट। ठीक है, इस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप नाम को याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए ये पूरा चैप्टर आपका खत्म हो गया है। अब आपका इतिहास में आखिरी चैप्टर है ब्रिटिश राज का सामाजिक आर्थिक प्रभाव। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, दो चार प्रश्न इससे पूछे जाते हैं और इसमें कुछ आने वाला नहीं है। कुल मिला के आपका इतिहास समाप्त हो गया है। चलिए इन दो चार प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। इसमें से हमारा पहला प्रश्न है, वर्ष 1813 के प्रारंभ में ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकारों की समाप्ति का भारत की अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा है? तो 1813 में जब ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार समाप्त हो गए थे तो औद्योगिक औद्योगिक औद्योगिकीकरण में कमी आई थी। ठीक है, यानी कि उद्योग धंधों का लगना यहाँ पर थोड़ा सा कम हो गया था भारत में। अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी व्यवस्था सबसे पहले कहाँ पर प्रारंभ की? तो जो रैयतवाड़ी व्यवस्था थी वो सबसे पहले मद्रास में प्रारंभ की गई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत में ब्रिटिश वस्तुओं के आयात पर दी गई विशेष रियायतों को क्या कहा जाता था? तो इसके हम लोग इंपीरियल प्रेफरेंस कहते थे, जो ब्रिटिश वस्तुओं के आयात पर विशेष प्रकार से रियायत दी जाती थी। आगे बढ़ते हैं। ब्रिटिश शासन के समय अर्थव्यवस्था को खोखला करने के सिद्धांत के बारे में किसने किताब लिखी थी? तो इनकी किताब जो लिखी थी वो दादा भाई नौरोजी ने लिखी थी। ठीक है, कि उन्होंने लिखा था कि अंग्रेजों की जो अर्थव्यवस्था है वो भारत को धीरे-धीरे खोखला कर रही है। किसने यह विचार दिया था कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है? तो ये विचार कार्ल मार्क्स ने दिया था। आगे बढ़ते हैं। Asiatic society of the Bengal की, ऑफ बंगाल की जो स्थापना की गई थी ये किसने किया था? तो सर विलियम जोन्स ने इस सोसाइटी की स्थापना किया था, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस ने जिस ब्रिटिश रेजिमेंट के प्रयासों से हिंदू विधि एवं दर्शन के अध्ययन करने के लिए बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसने किया था? जो जोनाथन डंकन ने ऐसा किया था। कब किया था? सत्रह सौ इक्यानवे में। आगे बढ़ते हैं। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के जिस सदस्य ने पहली बार मूल श्री भगवत गीता का संस्कृत में संस्कृत से अंग्रेजी में अनुवाद किया था, उनका क्या नाम था? तो चार्ल्स विल्किंसन, इनका नाम था चार्ल्स विल्किंसन। इस नाम को याद रखिएगा। इन्होंने श्रीमद् भगवत गीता का जो संस्कृत से अंग्रेजी में पहली बार अनुवाद किया था। भारतीय अकाल संहिता, ये अकाल कब आया था भारत में? अठारह में आया था, का निर्माण किस आयोग द्वारा किया गया? तो इसका निर्माण स्ट्रेची आयोग के द्वारा किया गया था। आगे बढ़ते हैं। अठारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में बंगाल से निर्यात होने वाली जो प्रमुख वस्तुएँ थी वो कौन सी थीं? तो बंगाल से सोरा, कच्चा रेशम, चीनी और अफीम का निर्यात देश विदेशों में किया जाता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इंडियन सिविल सर्विस परीक्षा को उत्तीर्ण करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो इंडियन सिविल सर्विस जो परीक्षा थी उसको उत्तीर्ण करने वाले सत्येंद्र नाथ टैगोर थे, जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे, ये पहले भारतीय थे। ठीक है, तो यहाँ पर अंग्रेज़ों से संबंधित जितने भी प्रश्न थे उसको हम लोगों ने पढ़ लिया है। जब आप स्वतंत्रता संग्राम पढ़ेंगे तो उसमें भी आपको अंग्रेज़ों से संबंधित बहुत सारे प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेंगे। आगे आपके जो आपको पीडीएफ दिया गया है उसमें राजवंश दिए गए हैं, इनके स्था, संस्थापक और राजधानी दिया गया, तो ये आपको पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं क्योंकि ये आपके सिलेबस में नहीं है। आगे जब आप पन्ना पलटेंगे तो वहाँ पर महाजनपदों के बारे में लिखा है गया है कि कौन सा महाजनपद है, उसकी राजधानी कहाँ पर है और वो आधुनिक जो आधुनिक समय में कहाँ किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो ये भी आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि आपको महाजनपद आपके सिलेबस में नहीं लिखा गया है। और संगम युग के बारे में यहाँ लिखा गया है, आपके सिलेबस में संगम युग तो है नहीं, तो संगम युग भी आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इतिहास का जितना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता था, जितने भी आपके टॉपिक सिलेबस में दिए गए हैं वो सारे हम लोगों ने यहाँ पर कवर कर लिए हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि इतिहास हमारा पूरी तरह से ख़त्म हो गया है। और इसके बाद कल से हम लोग जो पढ़ेंगे वो अपना अगला टॉपिक पढ़ेंगे। अगला टॉपिक हमारा है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन आपका एक ही लगभग 40 से 50 मिनट की वीडियो में पूरा ख़त्म हो जाएगा, ज़्यादा बड़ा ये टॉपिक नहीं है। फिर उसके बाद हम लोग भूगोल को स्टार्ट करेंगे। आप लगातार साथ में बने रहिए। आपका 10 से अक्टूबर तक यानी परीक्षा के पहले तक आपका पूरा सिलेबस ख़त्म हो जाएगा। और हाँ, यहाँ पर आपको प्रैक्टिस सेट के बारे में बताया गया होगा, उस प्रैक्टिस सेट को आप सभी लोग खरीद लीजिए क्योंकि सौ रुपया बहुत ही कम होता है, बहुत ज़्यादा नहीं होता है। अगर आप प्रैक्टिस सेट खरीदते हैं तो आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। जो भी पब्लिकेशन है मार्केट में, जितने भी किताबें उपलब्ध हैं उन सबको पीडीएफ के फॉर्मेट में आपको दिया गया है। सौ रुपया बहुत ही मामूली फ़ीस है, आप सभी लोग इसको खरीद लीजिए, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी प्रैक्टिस सेट में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।